नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एक रिलायबल एंड पॉपुलर इंडिकेटर के बारे में, जो इसको आप यूज़ कर सकते हो, स्कैल्पिंग में यूज़ कर सकते हो, इंट्राडे में यूज़ कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग में यूज़ कर सकते हो। इसको दोस्तों क्या जो नए ट्रेडर आते हैं ना, उसको पता नहीं रहता है इस इंडिकेटर के बारे में, उसके बारे में पूरा नॉलेज नहीं होने के कारण वो लॉस करते हैं। और प्रो जो स्कैल्पर होता है ना, वो इसमें पैसा बनाता है अच्छे से, लेकिन बिगनर क्या करता है कि इसके SIGNAL को प्रॉपर समझ नहीं पाता है, इसलिए वो लॉस कर बैठता है। तो अभी इसके बिना क्या है, नया ट्रेडर आता है ना, वो दूसरा का वीडियो देख देख के डायरेक्ट एंट्री ले लेते हैं। लेकिन दोस्तों मैं बोलता हूँ, जब भी आप कभी भी ट्रेड लेते हैं ना किसी का वीडियो देख के, तो पहले आप खुद प्रैक्टिस करिए, उस पर पेपर ट्रेडिंग करिए दस दिन पंद्रह दिन, तब जाके आप ट्रेड लेना। नहीं तो ऐसे किसी का वीडियो देख के आप डायरेक्ट ट्रेड मत लेना, नहीं तो लॉस हो जाएगा आपको। अगर मैं भी वीडियो बना रहा हूँ ना, तो आप भी वीडियो जब मेरा वीडियो देखते हो तो उसके बाद में आप प्रैक्टिस करना, पेपर ट्रेडिंग करना, उसके बाद ही ट्रेड लेना दोस्तों, समझ गए ना। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मैं आज बात कर रहा हूँ RSI इंडिकेटर के बारे में। तो इसमें क्या दोस्तों RSI प्लस ट्रेंड लाइन का मैं आपको यूज़ बताऊंगा। देखिए कैसे, जैसे ये देखिए, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, तीनों को मिला के एक ट्रेंड लाइन बनाई हम लोगों ने। और अभी ट्रेड कैसे लेना दोस्तों, जब भी ट्रेड लेता है ना, तो यहाँ पे जो SIGNAL होता है ना, तो इसके बाद में यहाँ पे जो कैंडल क्लोज करता है ना, वो चार्ट पे भी दिखाऊंगा आपको मैं। इसको ब्रेक करने के बाद में जो रेड कैंडल बनता है, जो भी बनता है कैंडल, अगर बड़ा कैंडल बन जाता है दोस्तों ऐसे, तो उसको ट्रेड मत करनी है। जो छोटा ट्रेड बनता है ना, छोटा कैंडल, उस पर ट्रेड लेना, ताकि आपका एसएल छोटा हो जाएगा। अगर बड़ा कैंडल बनता है और उस पर आप ट्रेड लोगे ना, तो आपका एसएल ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए बोलता हूँ जो छोटा कैंडल होता है ना, उस पर ट्रेड लेना, और उसमें क्या आपका प्रॉफिट अच्छा होगा और आपका रिस्क रिवार्ड ज़्यादा मिल जाएगा। कहने का मतलब एसएल छोटा हो जाएगा और प्रॉफिट ज़्यादा मिल जाएगा आपको। जब भी यहाँ पे कैंडल बनता है ना दोस्तों, छोटा कैंडल, जैसे ही वो ब्रेक करके क्लोज करता है, उसके नीचे अपने को एंट्री करना है, और एसएल जो यहाँ पे स्विंग आई रिसेंटली जो बना रहता है ना, उसका एसएल रखना अपने को। अभी मैं चार्ट में बताऊंगा आपको, है ना, तभी अपने को ट्रेड लेना है। देखिए यहाँ पे जहाँ पे भी ट्रेंड लाइन बनता है ना, चाहे वो ऊपर का और नीचे का, आप आराम से ट्रेड ले सकते हो। देखिए ऊपर नीचे, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन सभी पे ट्रेड मिलता है। कभी कभी होता दोस्तों जो ये होता ना, ये वाला, ये वाला अपने को क्या जो बोलते हैं ना साइडवेज मार्केट, तो इसमें अपने को ट्रेड नहीं लेना। मैं RSI के हिसाब से बता रहा हूँ आज, इसके आगे मैं आपको दूसरा एक इंडिकेटर भी बताऊंगा, उसके हिसाब से भी आप ट्रेड ले सकते हो और उसके हिसाब से आप एसएल आपका कम हो जाएगा और प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा आपको। तो अभी मैं पहले RSI के बता देता हूँ पूरा, है ना।
तो RSI क्या करता है दोस्तों, अपने को ओवरसोल्ड और ओवरबोट का बताता और ट्रेंडिंग मार्केट होता है उसका भी बता देता है ये। तो अभी मैंने ये बताया, अभी मैं चार्ट के ऊपर दिखाता हूँ इसी चीज़ को, है ना। देखिए ये मैंने चार्ट ओपन किया, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक कैंडल ब्रेक किया, देखिए यहाँ पे, है ना। इसी कैंडल पे आपने को इसके जैसे लो को ब्रेक करे एंट्री मार दीजिए और इसका आपका एसएल रख दीजिए और आपका टारगेट आराम से दोस्तों one is to two three four, कभी कभी तो आपको दस भी मिल जाता है, रिस्क रिवार्ड आपका दस भी मिल जाता है, लेकिन दस वाला चांसेस बहुत कम आता है दोस्तों। मैं क्यों आपको गुमराह नहीं कर सकता। तो आप क्या करना दोस्तों, अगर आपका एसएल एक रुपये का है तो आप क्या करना, आपका टारगेट दो रुपये का रख लीजिए। अगर मार्केट ट्रेंडिंग में मिल जाए तो आप फिर उसका एसएल को ट्रेड कर सकते हो। ट्रेल कैसे करना दोस्तों, सपोज अभी मार्केट नीचे जा रहा है और आपने फर्स्ट एसएल यहाँ पर रखा है, अभी मार्केट नीचे आया, फिर यहाँ पे एक स्विंग बनाया, देखिए इसने स्विंग हाई बनाया, तो अभी आप एसएल को यहाँ पे ट्रेल कर दीजिए, फिर नीचे जा रहा मार्केट, देखिए फिर ये देखिए यहाँ पे छोटा स्विंग बनाया, फिर यहाँ पे छोटा स्विंग बनाया, तो आप यहाँ पे एसएल को ट्रेल करते जाइए और जब भी नीचे वापस कोई बुलिश कैंडल बने तो वहाँ पे आप एग्जिट हो सकते हो। मैं दिखा देता हूँ आपको, देखिए ये पे देखिए यहाँ पे एकदम बुलिश कैंडल बनाना है, यहाँ पे देखिए ये वाला, यहाँ पे हैमर कैंडल भी बना है, डोजी भी समझ सकते हो, यहाँ पे इंडिसेशन कैंडल बना। तो जैसे ये जो प्राइस का रेंज बनाया ना, यहाँ पे आप एग्जिट हो सकते हो, समझ गए ना। ये ध्यान रखना बस, और कुछ नहीं दोस्तों, इसमें इतना ही ध्यान रख लिया ना तो आपका पैसा ही पैसा है। अभी देखिए यहाँ पे ये जैसे ही इसने SIGNAL दिया, देखिए यहाँ पे ये कैंडल है, देखिए ये वाला कैंडल, इस कैंडल के लो पे अपने को एंट्री लेना है, इसका हाई का एसएल रखना है। अभी टारगेट आपके सामने देख लीजिए कितना बड़ा आपको टारगेट मिल गया, देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए देखिए दोस्तों यहाँ पे अपने को ट्रेड मिला और देखिए यहाँ तक का प्रॉफिट मिला और ये अपना एसएल हुआ, तो यानी बहुत छोटा एसएल हो गया और टारगेट बहुत बड़ा मिल गया अपने को। तो आप यही ध्यान रखना बस, और कुछ नहीं है। कैसे लिया अपना ट्रेड, यहाँ पे RSI को ब्रेक किया था यहाँ पे और इसी कैंडल के ऊपर अपने को ट्रेड मिला था, है ना। तो ये कैंडल के जैसे लो ब्रेक किया अपना एंट्री हो गया और ये अपना एसएल हो गया। बस टारगेट देखिए आराम से वन इस टू थ्री का मिल गया अपने को टारगेट। तो यही ध्यान रखना पर और कुछ नहीं है। देखिए अभी अप ट्रेंड है यहाँ पे, जैसे ही यहाँ पे देखिए इस RSI को यहाँ पे ब्रेक किया इसने और ये इस कैंडल के ऊपर अपने को एंट्री मिल गया और टारगेट आराम से देखिए वन इस टू थ्री आराम से इजीली मिल गया। फिर आगे देखिए यहाँ पे देखिए जैसे ही इस कैंडल को ब्रेक किया, ये वाला जो कैंडल है इसका हाई को ब्रेक किया, अपने एंट्री यहाँ पे लिया और ये अपना एसएल हो गया और टारगेट आराम से one is to two three आराम से इजीली मिल जाता दोस्तों। तो आपको क्या करना दोस्तों, बस जैसे ही ये जो SIGNAL है ना इसको ब्रेक करेगा RSI को, यहाँ पे देखिए चाहे डाउन ट्रेंड हो चाहे अप ट्रेंड हो, जैसे ब्रेक करे उसी कैंडल का जो क्लोज होता है ना उसका हाई के ऊपर आपको ट्रेड लेना है, बाइंग ट्रेडिंग का। अगर सेल करना है तो जैसे ही इसको है ना दोस्तों, ये वाला जो यहाँ पे ब्रेक किया और जो कैंडल यहाँ पे क्लोज किया ना उसके लो के नीचे सेल का एंट्री लेना है और जो स्विंग हाई बनता है उसके ऊपर का अपने को एसएल रखना है, बस इतना ही ध्यान रखिए। और टारगेट आराम से आप one is to two three आराम से इजीली ले सकते हो, लेकिन कभी कभी बड़ा टारगेट मिल जाता है तो वहाँ पे क्या आप एसएल को ट्रेल करते रहिए बस, और कुछ नहीं। जैसे ये देखिए, ये स्विंग हाई बना, यहाँ ट्रेल एसएल कर दिया, एसएल को ट्रेल कर दिया, फिर यहाँ पे कर दिया, फिर यहाँ पे कर दिया, तो उस हिसाब से क्या आप बड़ा प्रॉफिट ले सकते हो अगर आपका पेशेंस है। अगर पेशेंस नहीं है तो आप आराम से one is to two three आराम से इजीली ले सकते हो डेली, है ना। डेली एक ट्रेड पक्का मिल जाएगा आपको। पाँच मिनट पे बता रहा हूँ मैं, ये पाँच मिनट पे किया हुआ मेरा चार्ट। आप इसको एक मिनट पे यूज कर सकते हो, पाँच मिनट पे कर सकते हो, पंद्रह मिनट पे कर सकते हो, एक घंटे पे कर सकते हो, डेली पे कर सकते हो। अगर अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो तो हावरली या डेली पे रखिए, उसके हिसाब से आप ट्रेड कर सकते हो, समझ गए ना। आपका टारगेट मैंने बता दिया one is to two, one is to three आराम से इजीली मिल जाता है। अगर आप एसएल को ट्रेलिंग करते हो तो आप बड़ा प्रॉफिट ले सकते हो। तो एसएल को ट्रेलिंग करना सीखिए दोस्तों, बस मेन यही बात है। देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे ब्रेक किया आप एंट्री ले सकते हो, यहाँ पे देखिए, है ना, तो आराम से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। देखिए यहाँ पे फिर इसने ब्रेक किया, यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो, समझ गए ना। तो ये बाइंग का और सेलिंग का दोनों ट्रेड इसके आरएसआई के हिसाब से बताया दोस्तों। देखिए दूसरा होता है दोस्तों ट्रेंड लाइन जो प्राइस के ऊपर, आप प्राइस के ऊपर लगा के जैसे देखिए यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाया और यहाँ पे जो ये कैंडल क्लोज किया उसके ऊपर को अपना ऐसे मतलब एंट्री लेना और ये जो इसका स्विंग लो बनाया ना ये वाला, इस पे आपको एसएल रखना और टारगेट आराम से आपको one is to two, one is to three आराम से इजीली मिल जाता है। देखिए कितना बड़ा टारगेट मिला आपको, यहाँ से देखिए यहाँ से यहाँ तक का बड़ा टारगेट मिल गया। तो मैं बोल रहा हूँ ना आपको one is to two three तो आराम से इजीली मिल जाता है आपको, समझ गए ना। यहाँ पे देखिए आगे और दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए ये ट्रेंड लाइन बना और इसको भी यहाँ पे देखिए ये जो क्लोज किया ना ये बड़ा कैंडल, यहाँ पे अपना एंट्री पॉइंट था और ये आप ऐसे ले यहाँ रख सकते हो और आराम से, नहीं तो आप यहाँ पे रखा ना तो बड़ा एसएल हो जाता है, तो आप छोटा एसएल यहाँ तक रखिए और आराम से one is to three, one is to four का आराम से देखिए यहाँ पे तो बहुत बड़ा टारगेट मिल गया। देखिए यहाँ पे तो बहुत बड़ा टारगेट मिल गया आपको। देखिए यहाँ से ये एंट्री पॉइंट बना और ये आपका एसएल हुआ, यहाँ तक के रखा तो आराम से वन इस टू थ्री मिल गया आपको लगभग, है ना। तो ये ध्यान रखना। अभी इसके अंदर आपको एसएल को ट्रेल करना तो कैसे करोगे दोस्तों, देखिए आपने फर्स्ट यहाँ पे एसएल रखा, जैसे ऊपर जाके यहाँ पे एक स्विंग लो बना दिया तो आप यहाँ पे एसएल को ट्रेल कर दीजिए। फिर ऊपर जाके यहाँ पे देखिए एक स्विंग लो यहाँ पे बनाया तो यहाँ पे आप एसएल ट्रेल कर सकते हो। फिर देखिए यहाँ पे किया तो आप यहाँ पे एग्जिट हो सकते हो, समझ गए ना। तो आपके हिसाब है आप कैसे पेशेंस रखते हो मार्केट में, जो पेशेंस रखता है ना वही पैसा कमा सकता है मार्केट में, समझ गए ना। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी इसने ये जो वाला कैंडल है ना ये वाला, इस कैंडल पे एंट्री मिला अपने को और अपना टारगेट चलिए होता है और टारगेट देखिए आराम से वन इस टू टू इसमें आराम से मिल गया।
अभी एक दूसरा तरीका और बताता हूँ दोस्तों आपको। जब ये ट्रेंड लाइन बनता है ना, ये वाला अगर ऊपर जाएगा या आप इसको क्या करना दोस्तों, जैसे मैं आपको एक मूविंग एवरेज लगा के दे देता हूँ 200 ईएमए का, है ना। अभी क्या करना दोस्तों, तो आप करिए, देखिए ये जैसे ट्रेंड लाइन है ना, तो यहाँ पे आप सेल का एंट्री सोचिए मत दोस्तों, समझ गए ना। जब तक मूविंग एवरेज के ऊपर है ट्रेंड लाइन बन रहा है तो यहाँ पे आप बाइंग का ही एंट्री लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको देखिए दोस्तों ऐसा जो ट्रेंड होता है ना, ये सपोज अप ट्रेंड का, अगर आपने अप ट्रेंड का सारा ट्रेड लिया ना तो इसमें से आपको सपोज आपने 10 ट्रेड लिया तो हो सकता है उसमें से आपका 2 ट्रेड का एसएल होगा, नहीं तो बाकी 8 ट्रेड आप प्रॉफिट में रहोगे। ये 100% है दोस्तों, ये कंफर्म है। आप ऐसे ट्रेड लिया तो ये समझ लीजिए, बस मैं बोल रहा हूँ जो ही सुनिए आप। जब भी मूविंग एवरेज के ऊपर प्राइस चल रहा है, ये ध्यान रखिए, ये मूविंग एवरेज है अपना 200 ईएमए का और इसके ऊपर प्राइस चल रहा है और वहाँ पे ट्रेंड लाइन बन रहा है और उसको ब्रेक करके जैसे ही ऊपर निकलता आप एंट्री मार लीजिए दोस्तों, सोचने का जरूरत नहीं है। एसएल होगा तो हो जाएगा। देखिए मार्केट में एसएल होता है, ये नहीं कि नहीं होता है। जैसे ही ब्रेक करके कैंडल क्लोज करता है उसका हाई पे एंट्री ले लीजिए आप, ये एसएल रख सकते हो, ये रख सकते हो, आपका चॉइस है आप। लेकिन इसमें क्या करना दोस्तों, बड़ा एसएल रखोगे ना तो एसएल होगा ही नहीं आपका। जब मार्केट रिवर्सल होगा तो वहाँ पे जरूर हो सकता है, लेकिन अप ट्रेंड में चल रहा है ना तो आपका एसएल होगा ही नहीं। आप छोटा एसएल रखोगे ना तो भी आपका एसएल नहीं होगा, समझ गए ना। अगर मार्केट के डायरेक्शन में चलोगे तो, समझ गए मेरी बात को। ऐसे देखिए यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना, देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन को जैसे ब्रेक किया, यहाँ पे देखिए ये एंट्री पॉइंट है अपना। आप एसएल बिल्कुल छोटा रख लीजिए फिर भी आपका एसएल नहीं होगा अगर आप मार्केट के डायरेक्शन में चल रहे हो। अगर आप मार्केट के अपोजिट में चलोगे ना तो वहाँ पे आपका एसएल होने का चांसेस बड़ा हो जाता है दोस्तों। मैं बताऊँ, आप सपोज ये एक छोटा ट्रेंड लाइन बना, यहाँ पे आपने ट्रेड ले लिया तो यहाँ आपका एसएल होने का चांसेस बड़ा बन जाता है और हाई बन जाता है, समझ लिए ना। इसलिए जब भी मार्केट ऊपर चलता है और मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है और वहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाता है तो आप आराम से इजीली बाइंग का ट्रेड ले सकते हो। यहाँ पर ये एक ट्रेंड लाइन बना, यहाँ पे भी एक छोटा ट्रेंड लाइन पे इसको भी ब्रेक किया, लेकिन एंट्री पॉइंट यही बना आपका, एसएल ये रख लिया आपने तो आराम से one is to three four का आपको आराम से इजीली प्रॉफिट मिल जाता है दोस्तों, समझ गए ना। अभी 200 ईएमए लगाने से बेनिफिट क्या होता है दोस्तों, आपको ये एक तो मार्केट का डायरेक्शन बता देता है आपको कि मार्केट का डायरेक्शन अप है, तो आप आपका ही ट्रेंड लेना दोस्तों, समझ गए ना, डाउन ट्रेंड लेना ही नहीं। ये जितना भी ऐसा ट्रेंड लाइन बनता है ना, आप छोटा छोटा प्रॉफिट ले सकते हो, है ना। ये यहाँ पे भी बना तो यहाँ पे तो देखिए लगभग आपका एसएल होने का चांसेस हो गए, लेकिन यहाँ पे आपने रखा होगा तो आपका एसएल नहीं होगा, समझ गए ना। तो ट्रेंड लाइन कम से कम 2-3 पॉइंट जोड़ना तभी आपका ट्रेंड लाइन परफेक्ट होगा, नहीं तो नहीं होगा। जैसे 1, ये 2, ये 3 और यहाँ पे 4, देखिए ये 4 वाला तो क्रॉस कर दिया इसने, तो मिनिमम 2 या 2 से 3 पॉइंट ज़्यादा होता तभी ट्रेंड लाइन वैलिड होता दोस्तों, है ना। कभी कभी 2 पॉइंट जो होता ना तो उससे नहीं होता, अगर 3 पॉइंट बन के फिर आप ब्रेकआउट करता ना तो उसमें थोड़ा चांसेस ज़्यादा बन जाता है आपका प्रॉफिट होने का, है ना। तो बस यही ध्यान रखिए, ये मैंने अप ट्रेंड का बताया। अभी देखिए मैं मूविंग एवरेज के नीचे वाला भी आपको ट्रेड बताता हूँ।
देखिए दोस्तों यहाँ पे मार्केट मूविंग एवरेज ये चल रहा है, तो मार्केट इसके नीचे चल रहा है, प्राइस नीचे चल रहा है। कहने का मतलब स्टॉक हो सकता है, इंडेक्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, फॉरेक्स ट्रेडिंग हो सकता है, क्रिप्टो हो सकता है, स्टॉक सभी में ये काम करता है सेम। अब यहाँ पे ट्रेंड लाइन को जैसे ब्रोक किया और ये वाला जो रेड कैंडल है ना दोस्तों, ये वाला, इसी के अंदर अपने को ट्रेड लेना है, ये जो है ना ये वाला, और ये आपका एसएल रख लीजिए और टारगेट देखिए आप आराम से one is to two three आराम से इजीली मिल जाता है ना। लेकिन ये दोस्तों यहाँ पे आप उल्टा ट्रेड लेने की कोशिश मत करिए। देखिए दोस्तों ये जैसे नीचे चल रहा है प्राइस मूविंग एवरेज के नीचे, और यहाँ पे अगर आप अप ट्रेंड लेने की कोशिश करोगे ना तो यहाँ पे आपका एसएल होने का चांसेस ज़्यादा हो जाता है दोस्तों, समझिए ना। आप कोशिश करिए कि दोस्तों जैसे नीचे चल रहा है तो यहाँ का सेल का ट्रेड ही लीजिए। अगर आप परफेक्ट हो तो छोटा छोटा ट्रेड आप ले सकते हो रिवर्सल, लेकिन आप अगर बिगनर हो तो वहाँ पे आपको नीचे का ट्रेड ही लेना दोस्तों, ये ध्यान रखना बस, और कुछ नहीं है। देख देखिए दोस्तों यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन बना, देखिए ये वाला, और जैसे ही इसको ब्रेक किया आप एंट्री ले लीजिए। देखिए यहाँ पे आपका प्रॉफिट छोटा हुआ लेकिन हुआ है ना, चार्जेस वेरी हाई। अगर आपने एसएल यहाँ का रखा होगा ना तो एसएल देखिए यहाँ का रखा होता हो सकता आपका एसएल हो गया, लेकिन इसका हाई का एसएल रखा होगा ना तो आपको नहीं हुआ, बहुत बड़ा टारगेट मिला आपको, लेकिन इंटरडे में नहीं। ये इसके लिए दो दिन आप वेट करोगे तो बड़ा मिला, नहीं तो छोटा ही मिला आपको, है ना। ऐसे आगे देखिए, फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया इसने, और इसमें देखिए ये वाला है एंट्री पॉइंट है और ये अपना एसएल है, है ना। यहाँ पे आप छोटा एसएल रख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर ट्रेंड डाउन का चल रहा है तो आप छोटा एसएल रखोगे ना तो वो भी आपका एसएल हिट नहीं होगा, ये ध्यान रखना बस। क्योंकि मार्केट डाउन ट्रेंड है ऑलरेडी और आपने डाउन ट्रेड का ही लिया, सेल ट्रेड लिया तो आपका एसएल नहीं होगा, टारगेट बहुत बड़ा मिल गया उस दिन। देखिए इसमें दोस्तों कभी कभी आराम से वन इस टू टेन तक का आपको रिस्क रिवार्ड मिल जाता है, लेकिन ऐसा चांसेस बहुत कम आता है दोस्तों कभी कभार, है ना। तो आप, आप ऐसा नियम बना लीजिए दोस्तों, one is to two, one is to three का लेके ही निकल जाइए, बस यही आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों, समझ गए ना। बस इतना रखिए, इसमें हर ट्रेड का आप ट्रेड ले सकते हो, बाइंग सेलिंग का, बस इतना ध्यान रखिए दोस्तों। अगर मार्केट ऊपर चल रहा है और ट्रेंड लाइन ऊपर बन रहा है तो बाइंग का ट्रेड लेना, अगर मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस चल रहा है तो यहाँ पे आप ट्रेंड लाइन बन के ब्रेक कर रहा है तो आप सेलिंग का ट्रेड लेना, बस इतना ही ध्यान रखिए दोस्तों। ये ध्यान रख लिया ना तो आप हमेशा प्रॉफिट में रहोगे दोस्तों। लेकिन इतना ध्यान रखना, मैंने बता दिया दोस्तों, फिर बताता हूँ आपको, मूविंग एवरेज के ऊपर प्राइस चल रहा है तो वहाँ पे बाइंग का ही ट्रेड लेना, और मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस चल रहा है तो वहाँ पे सेलिंग का ही ट्रेड लेना दोस्तों, ये ध्यान रखना बस इतना ही। अगर ये ध्यान रख लिया ना तो ये छोटा वीडियो ज़्यादा नहीं, एक दस बारह पंद्रह मिनट का वीडियो होगा दोस्तों, लेकिन इसके अंदर मैंने अच्छे से समझा दिया। आप प्रैक्टिस जरूर करना दोस्तों, इसके बिना आप ट्रेड मत करना, नहीं तो फिर बाद में कमेंट में लिखोगे सर मेरे को लॉस हो गया। इसलिए आप प्रैक्टिस करके करोगे ना तो आराम से प्रॉफिट में रहोगे दोस्तों, समझ गए ना दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।